Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं hyderabadi kuchla hua gosht या kuta hova gosht की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार और यूनिक और पुराने वक्तों की रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए मैंने 300 ग्राम गोश्त ले लिया है। इसको हमने बिल्कुल धो के इसका पानी सुखा लेना है, वरना ये अच्छा नहीं बनेगा। छन्नी में रख दीजिए 15 मिनट के लिए। अब इसमें ऐड करेंगे 1 teaspoon ginger garlic paste, 2 हरी मिर्ची, टेस्ट के हिसाब से नमक। ये सूखी रेसिपी है, ड्राई वाली, तो इसमें नमक देख कर डालें। अब इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और 1 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon हम इसमें Black pepper powder add करेंगे और क्वार्टर टीस्पून hyderabadi Garam Masala. ये जो कुटे हुए गोश्त की रेसिपी है, इसको मैं ऑथेंटिक तरीके से ओखली में बना रही हूँ, यानी पत्थर की जो पेस्टल और मोटर होती है उसमें। थोड़ी सी कोतमीर डाल देंगे। देखिए ये इसको हमारे यहाँ पे हैदराबाद में ओखली कहते हैं, इंग्लिश में पेस्टल एंड मोटर मोटर कहते हैं। तो इसमें इसका टेस्ट सबसे ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहे तो मिक्सी में पीस सकते हैं, लेकिन इसका वो इफेक्ट नहीं आएगा जिस तरह से ये पत्थर के ओखली में पीस के आता है। अब आपने हल्के हाथ से इसको मैश करते जाना है। बस आपने गोश्त को क्रश करना है, आपको इसके कोफ्ते नहीं बनाने, खीमा नहीं बनाना है, बल्कि सिर्फ इसको क्रश करते जाना है गोश्त को, ताकि जो सारे मसाले हमने डाले हैं वो गोश्त में इन्फ्यूज़ हो जाएं और गोश्त मज़ेदार हो जाए। तो जो तला हुआ गोश्त है उसको अगर आप उसके टेस्ट को एक और लेवल पर खाना चाहते हैं तो ये रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरह से आप बनाएंगे तो जितने भी हमने मसाले डाले हैं वो गोश्त में इन्फ्यूज़ हो जाएंगे और गोश्त जो है वो बहुत मज़ेदार बनेगा। ये पीसते वक्त जैसे मैंने कहा रेशे नहीं तोड़ने हैं गोश्त के। अब देखिए सारा गोश्त मैंने पीस लिया है। हाफ कप Oil मैंने पॉट में गरम किया है। अब मीडियम कर दें स्टोव की फ्लेम और जल्दी जल्दी आपने इसको अलग कर लेना है, नहीं तो ये एक डो के जैसा हो जाएगा, जैसा गेहूं का आटा होता है गुना हुआ वैसा हो जाएगा। तो आपको इस तरह से, जैसे मैंने खोल लिया है जल्दी से, इस तरह से खोल लीजिए चम्मच की मदद से। और भून लिया है मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर ही। अब देखिए गोश्त का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी आपने अच्छा खासा डालना है क्योंकि गोश्त को हमने अच्छे से गलाना है। इसको उतना ही टाइम लगेगा पकने के लिए जितना कि तले हुए गोश्त को लगता है। इसको ज़्यादा पानी में गलाएं, लेकिन कुकर में नहीं गलाएं, कुकर में इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब देखिए सारा पानी सूख गया है और गोश्त भी बहुत अच्छे से गल गया है। तो इसको एक 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे ताकि जो गोश्त अच्छे से नरम हो गया है वो बाहर से क्रिस्पी हो जाए। इसको बहुत ज़्यादा आप नहीं भूनें क्योंकि ये छोटा छोटा पीसेस हो जाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा, तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। लास्ट में थोड़े से Curry लीफ ऐड करके इसको सर्व कर देंगे। जैसे कि तले गोश्त को आप खट्टी दाल और चावल के साथ में सर्व करते हैं, इसको भी आप खट्टी दाल और चावल के साथ में सर्व कीजिए। बहुत ही लजीज रेसिपी है। तो देखिए इस तरह से गोश्त के रेशे रेशे दिखने चाहिए। इसको आपने खीमा के जैसा, कोफ्ते के जैसा नहीं पीसना है।
तो चलिए इसको अब हम सर्व कर देंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ईद के मौके पर ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। थोड़ी सी प्याज रख दी है मैंने, इससे बहुत अच्छा लगता है इसका इफ़ेक्ट। आप नींबू भी डाल के खा सकते हैं। तो टेस्टी kuchla hua gosht या kuta hova gosht की रेसिपी बनकर तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको कुटे हुए गोश्त की रेसिपी पसंद आएगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.